नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, बेसिक शिक्षा विभाग से संबंधित एक लेटेस्ट न्यूज़ मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूं। एक जनपद में जेट्रोफा का फल खाने से स्कूल के 40 परिषदीय स्कूली बच्चों की हालत बिगड़ गई है, जिसको देखकर शिक्षकों के हाथ पांव फूल गए हैं, क्योंकि काफ़ी गंभीर मामला है। हालांकि इसमें शिक्षकों का कोई दोष नहीं है, लेकिन जब इस तरह का प्रकरण होता है तो शिक्षकों पर कार्रवाई हो जाती है। साथियों, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि आखिर ये किस जनपद का मामला है और किस तरह से बच्चों की हालत बिगड़ी है। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कहाँ से ये खबर आई है। फतेहपुर से ये खबर है। फतेहपुर में खजुआ ब्लॉक के प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय मंडराव में जेट्रोफा का फल खाने से 40 बच्चों की तबीयत बिगड़ी है। स्कूल के लंच टाइम में बच्चों ने भोजन किया और फिर खेलते खेलते पड़ोस की बाग में चले गए। बाग में जेट्रोफा के फलों को बच्चों ने खाया और फिर कक्षाओं में लौट आए। इसी बीच ढाई बजे कुछ बच्चों को उल्टी दस्त की शिकायत हुई। पल भर में संख्या बढ़ने लगी तो शिक्षकों के हाथ पैर फूल गए। मामले की सूचना खंड शिक्षा अधिकारी अनीता शाह को दी। प्रधानाध्यापक ने आनन फानन में सरकारी एम्बुलेंस बुलाकर बच्चों को बारी बारी से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बिदकी भेजा। अस्पताल में भर्ती करके इलाज शुरू किया गया है। डॉक्टरों के डॉक्टरों के मुताबिक बच्चों की हालत खतरे से बाहर है। बीएसए संजय सिंह कुशवाहा ने कहा कि बच्चों के द्वारा लंच टाइम में स्कूल से सटी बाग में उगे जेट्रोफा के फल खा लिए गए हैं, जिससे उल्टी दस्त की शिकायत पर 35 बच्चों को अभी तक अस्पताल में दाखिल किया गया है और मामले पर नज़र रखी जा रही है। साथियों, काफ़ी गंभीर मामला है। ऐसे में हालांकि शिक्षकों का कोई दोष नहीं है, लेकिन थोड़ी सी सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। अगर आपके विद्यालय के आसपास कहीं आपको जेट्रोफा का फल मिलता है तो आप उसको नष्ट करा दें, जिससे कि कभी इस तरह का मामला दोबारा ना आए, क्योंकि वो काफ़ी खतरनाक होता है और बच्चे जल्दबाजी में उसको खा लेते हैं। तो साथियों, हमें सावधान रहने की ज़रूरत है। कुछ बार ऐसा होता है कि हम कोई गलती भी नहीं करते, लेकिन उसकी सज़ा हमें मिलती है। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।